दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चले बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप हमें कॉमेंट वक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपने तरब से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे आज की सबसे पहले कबर कॉंग्रेस ने जारी की आठ उमिद्वारों की पहले लेश्ट जाने किस प्रतियासियों को कहां से मिला टिक अबिहार विदान पर इस चनाव के लिए कॉंग्रेस ने आठ उमिद्वारों की घोसना कर दी है। आज की 24 सिटों के लिए विदान पर इस चनाव होना है आनि सिटों की लिए मिद्वारों की घोसना पाटे जल्द करेगी। अगली बड़ी कबर मुंगेर को मिलेगा मेडिकल कोलेज का तवफा सेम नितेस जल्द करेंगे घोसना। जहां मुंगेर को मेडिकल कोलेज के तवफा जल्द ही मिलेगा, मुखी मंतरी इसकी घोसना जल्द कर सकते हैं, इसका संकेत सनिवार को जदोई के राष्टी अधिक्सा मुंगेर के सांसद राजिव सुरंजन सिंग उर्फ लालन सिंग ने दिया है, उन्होंने कहा कि मुंगेर की जनता की ओर से लगातार मेडिकल कोलेज की मांग की जा रही थी इस समन में मुखिमंत्री से आगरा किया गया था उनसे मुगेर मेडिकल कोलेज की सापना को लेकर सकरातमक वरता हुई है मेडिकल कोलेज की सापना का मामला मुखिमंत्री नितिस कुमार की विचारा दिन है उ अभी बाराज से पहले देसी बंब की बड़ी खेप हो रहे ती तैयार hvis को मकान मालिक की आतलास जिहां सभागलपूर बंब राष्ट में पुलिस के प्रारमिक जाच में बड़ा हुआ है यहां देशी बम की एक बड़ी खेप तयार की जा रही थी यह तयारे सब यह बारात से ठीक फहले की थी इस ब्लास्ट में दो लोगों का नाम सामने आ है एक लिलवती और दूसरी माकान मालिक महामाद आजाद आरम धमाके में जहां लिलावती के पूरे परिवार की लिला समाप्त हो गई तो वह आजाद फरार है मुखे से भारी मात्रा में बारूध और लोहे की किल मिली है बारूध के दो थाने तातरपूर और कोतावली के बीच बसा एक कजवली चवक है घना अबादी वाले कजवली चवक के बीचों बीच एक तीन मंजिला मकान है जिसमें मुहमद आजास का मकान है इस मकान में लिलावती देवी अपने परिवार वालों के साथ रहती थी पले ये मकान लि प्रवार को बड़ा काम करता था इसलिए आजाद ने परिवार को बड़ा काम दे दिया था साथ ही पुलिस की जाच में यह खुलासा हुआ कि लोगों की नजरों में धुल जोकिने के लिए यह दिन में वेल्डिंग और ग्रिल बनाने के साथ डिस्पोजल का प्लेट का इंट अवर ने रचक के खाली पदों पर भरती के लिए मुई के परिचा की तितिक एलान बिहार पुलिस अवर सिवा आयोग की ओर से कर दिया गिया है आयोग ने कुछी हपते पले इन पदों के लिए प्राराम्बिक परिचा का परिणाम जारी किया था पिटी में सपल चरतियों के लिए 24 अपरेल को मुई के परिचा होगी इस बाबाद बिहार पुलिस अवर सिवा आयोग के विसेस कायर पदादी कारे ने अदे सुचना जारी कर दी है अगली बड़ी कबर केंद्रों पर मेट्रिक के उतर पुसिकाओं का मुल्लाकन सुरू 17 मार्स तक जाची जाएगी कोपिया जिले में अंग्रेजी विज्ञान, संगित, अर्थ, सास्त्र, गणित, समाजिक विज्ञान, हिंदि, संस्क्रेट, और्ध, विसोई की कोपियों का मिल्नाकन परिचों को दुवारा किया जा रहा है परिचों की मुल्नाकन के बाद प्रतिन्योक्त किया गए, MPP मिले प्रापतां को बिहार भी दाले परिचा समिती के पोर्टल पर ऑनलाइन कर रहे है केंद्र अधिक्चकों ने बताए कि 17 मार्श तक मुल्नाकन कारे चलेगा, मैट्रिक बोर्ड परिचाओ की कोपियों को मुल्नाकन के लिए सुकुरवार को परिचकों और MPP को योगदान करने का निदेश दिया गया था हाला कि बहुत से परिचक और MPP ने सुकुरवार को योगदान कर लिया था, लेकिन कूछ परिचक और MPP सनिवार को योगदान किये है अगली बड़ी ख़बर राजदाने पटना के तेवर सबसे ज़्यादा गर्म और अंगाबाद में मौसम रहा ठंडा, सेहत का रखे खास ख्याल जिया राजदाने के अधिकतम तापमान में सुकुरवार को सामाने से 2 डिगरी की विर्दी दर्च की गई है 31.4 डिगरी सेलसेस के साथ पटना पदेश का सबसे गर्म सर रहा जबकि नियुनतम तापमान 14.4 डिगरी दर्च किया गया वहीं सबसे कम और अंगाबाद का नियुनतम तापमान 11.9 डिगरी सेलसेस दर्च किया गया मासम बेगानी की माने तो प्रदेश में पजवा हुआ सता से 1.5 किलोमीटर उपर इसका प्रवाब बना हुआ है इसके करान मासम में बदलाव की सिती बनी हुई है अगली वड़ी कबर सरकार ने मांगी इंद्रा आवास के 12 साल पूरू के अधुरे घरों की सुची मुख मंत्रे ग्रामेन आवास साहता योजना के जरिये दिया जाएगा लब जी हाँ इंद्रा आवास योजना के तहट एक अप्रेल 2010 के पूर्व स्विकिर्त वैसे परिवारों के सुची जिलों से मांगी गई है जिनके घर का निर्मान अधुरा रह गिया है इसके लिए ग्रामेन विकास विभाग ने जीलों को एक सब्ता का समय दिया है इन परिवारों को मुख मंत्रे ग्रामेन आवास साहता योजना के तहट जल्द लाब देने के कारवाई की जा सके इसके मकसद से रिपोर्ड मांगी गई है विभाग ने मुझपर, पूर और केमूर को छोड़ करने सभी जीलों की जिलादिकारियों और उप विकास आयुक्त को निर्देस भेजा है मालूम हो कि ग्रामेन चेत्रों में एक जन्वारी 1996 से इंद्रा वास योजना के तहट गर्वी रेखा से नेचे जीवन बसर करने वाले परिवारों के इस्ताई आवास के लिए मकान वनाने को लाबुक को 35 जारतवा इससे कम रासी उपलब्द कराए जाती थी घर को पूर्ण करने में या रासी परियापत नहीं थी इसी करन कई आवासों का निर्मान अधुरा रगया था विसेस कर यहा समय से अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती और आती पिछड़ा वर्गे के परिवारों में ज़्यदा गंभीर है इसलिए ऐसे हर एक लाबुक परिवार को उनके घरों के पुरा कराने के लिए राज सरकार पचास जार की मदद देगी ताके उनके आवास पूर्ण हो सकी इसका लाब उन परिवारों को नहीं मिलेगा जिनके पास पक्का घर है अगली बड़ी कबर सहर में पचास स्मार्ट पार्किंग मनाने की कवायाद सुरू अप्रेल से राज़ाने में वहन पार्किंग की बुकिंग कर सकेंगे ओनलाइन सुल्क भी बढ़ना पक्का प्रदेश में पहली बार पाटना नगर निगम चेतर में रहने वाले लोगों को स्मार्ट पार्किंग की सुविदा मिलेगे घर से निकलने से पहले अपने वहनों के लिए ओलाइन पार्किंग बुक कर सकेंगे पाटना नगर निगम के वेबसाइट पर स्मार्ट पार्किंग का लिंक रहेगा इसके लावा एजनसी भी स्मार्ट पार्किंग के लिए वेबसाइट बनाएगे सहर में करेब 50 स्मार्ट पार्किंग निर्मान की प्रक्रिया चल रही है आपको बदा दे कि अभी कई जगा पार्किंग सुल्क नहीं देना पाड रहा है इतना ही नहीं पहले की तुलना में स्मार्ट पार्किंग टिकट सुल्क अधिक लगेगा उधारन के लिए पहले 4 विलर का पार्किंग सुल्क 25 से 30 रुपय था अब नई सुविदा में 40 से 50 होगा तेयार जह विझार विदाले परिज़न समिते यानी विआर बोर्ड की ओर से इंटरी की परिचाऊ की ओरे जल्दी जारी करने को ले कर कवाया तेज कर दी गई इस मैने के आखिर तक यह अप्रेल मैने की सिरुवात में जारी होने के उमीद जताई जा रही है अगली बड़ के बर बिहार के कतेस जिलों में लोग पी रहे हैं दूसित पाने मानाव अधिकार आयोग ने राज सरकार से मांगा है जवाब यह राश्ट यह मानाव अधिकार आयोग ने बियार में भोजल परदूसन को सितिको गंबिरता से लेते विए राज सरकार को नोटिस जारी किया है कि और चौह हपते की बितर रिपोर्ट भी मांगी है आयोग ने यह संग्यान एक मीडिया रिपोर्ट पर लिया है जिसमें आर्थिक सर्वेचन 2021 के हवाले में कहा गया था कि राज के 38 में से 31 जिलों का भोजल अटन्त परदूसित है इनमें आर्सनिक, फ्लॉराइड और आइरन के अतदिग मातरा है जो स्वास के लिए गंबीर खत्रे पैदा कर सकते हैं साथ ही जिगर और गुर्दे से समधी समय साई हो भी हो सकती है रिपोर्ट के मताबिक इने सबी जिलों के खास कर ग्रामिन इलाकों में ज़्यादा प्रभावित है आयोग ने कहा कि अगर यह रिपोर्ट सही है तो मानाव अधिकारों के उलंगन का गंबीर मामला है इसके लिए आयोग की ओर से मुई के सचीव लोग के स्वास यांदरे की बिवाम राज सरकार को नोडेज जारी कर जवाम मंगा गया है राज परदुसान नेंदरन बोर्ड को भी मुझल के रेंडम सेंपलिंग कर रिपोर्ट मांगी गई है साथी निर्देश दिया कि उक्ते जिलों में पिने योग पाने उपलवद कराने के लिए किये गई सुरक्षों पायों और हर घल नल का जल योजना का किर्यानावन भी होना चाहिए बाड़ी कबर रेल मंदरी का बड़ा बयान जल समधान का अधुसुचित किया जाएगा जिया रेलवे बोर्ड की ओर से नॉन टेक्निकल पॉपूलर केटेगल याने की अंटीपीसी परिचा में कतेत अनेमेतता को लेकर अभियातियों द्वारा किये गई सिकायतों के जाज करने के लिए गड़ी तोच्च अधिकार प्राप्स समिती द्वारा रिपोर्ट सोबे जाने की एक दिन बाद से नुवार को रेल मंतरी असनेवी वैसम ने कहा कि समदान को जल्द या दुसुचित किया जाएगा समिती को चार मार्च तक रिपोर्ट देने को कहा गया था उत्तर परदेश और बिहार में रेलवे भरती बोर्ड की एंटिपसी परिचा 2021 को लेकर बड़े पेमाने पर विरोत परदसन हुए थे रेल मंत्री ने ट्विट करके बताए कि उचदिकार प्राप्द समिती को करीब 3 लाग अभिवेदन मिले जिनका विसलेशन कुछ दिन में ही कर लिया गया और कुछ दिन में अरार भी समदान अधसुचित करेंगे अगली बड़ी कबर महाबोदी मंदिर में अब 24 घंटे मौजोद रहेंगे 300 से ज़्यादा जवान नए भावान में सिप्ट होंगे तैनाद सभी पुलिस कर्मी जहाँ पेछले कुछ वर्सों से आतंक्यों के निसाने पर आचोके ततागत तता ग्यान इस्तली विस्व धरो और महाबोदी मंदिर की सुरक्चा कवच और सक्त होने वाला है इसके लिए मंदिर परिसर में 24 घंटे में 300 से ज़्यादा पुलिस कर्मी मौजोद रहेंगे मंदिर परिसर इस्तित विवेन वाच टावरों और मोर्चो परत्यनात पुलिस कर्मियों के अलावा जिनकी बिहार में 16.13 लाग नए LPG कनेक्शन आई ओसी के सबसे अधिक जह बिहार में प्रधान मंत्रे उज्वल यूजना का दूसरे चरणा बंद हो चुका है इसके तहत राज में 16.13 लाग कनेक्शन बाटे गये हैं इसमें सबसे ज़दा आई ओसी के ओर से 5.63 लाग कनेक्शन द निकाली है वेकेंसी 28 से मार्च तक कर सकते हैं आविदर 35,000 होगी सेलरी 8 से 12 साल का नुवव जरूरी जह बिहार में सरकारी स्कुलों में प्रिंसिपल बनने के राध देखने वालों के लिए खुसकबरी है बिप्यसी ने राज सरकार के उच्छे मादमिक विदलयों में 6420 पदोपर प्रदानाई दपगों के पदोपर भाली निकाली है इन प्रदानाई दपगों के लिए 35,000 रुपी वेतन मान निदारित किया गया है इसके लावा राज सरकार आइन भटों का भुगतान भी करेगी बिहार लोग से वायोग ने सुकुरवार को इससे जुड़े द होना वजसक है आज के लिए आपका सवाल बताए कि प्रदान मंत्रे जोला योजना के ताथ आपको गेस का कनेक्शन प्राब्ध हुआ है कि नहीं इसका जवाब आप आमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताए